श्री राधा वल्लभो जयति। परम पूज्य श्री हित प्रेमानंद गोविंद शरण जी महाराज से एक भक्त ने अपनी शंका के समाधान के लिए पूछा कि महाराज जी, देह भाव से ऊपर कैसे उठें? पूज्य महाराज जी ने भक्त की शंका का समाधान करते हुए बताया, जब हमारा चित्त शरीर संसार का चिंतन छोड़ दे और प्रियलाल के चिंतन में तन्मयता को प्राप्त हो जाए, बस यही देह भाव से रहित होना है। जैसे रास पंचाध्यायी में कृष्णान्वेषण करते समय ब्रज गोपियों की दशा का श्री सुखदेव जी वर्णन कर रहे हैं। तन्मनस्कास्त दालापास्त द्विचेष्टास्त दात्मिकः तद्गुणानेव गायन्त्यो नात्मागाराणि सस्मरुः। उनका मन कृष्ण में हो गया, वाणी से कृष्ण चर्चा कर रही हैं, शारीरिक चेष्टाएं भी कृष्ण लीला संबंधी हो रही हैं और वे श्री कृष्ण लीला का गान करती हुई कृष्ण स्वरूप ही हो गईं। उस समय उन्हें अपने देह यानी शरीर एवं गेह यानी घर परिवार की सुधि विस्मृत हो गई। यही है देह भाव से रहित अवस्था का स्वरूप। अपनी हूँ सुधि ना रही, एक रह्यो नंदलाल। लेकिन यह स्थिति सतत अभ्यास के द्वारा ही आएगी। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना, अर्थात हमारी वाणी से निरंतर नाम जप चलना चाहिए। चित्त से निरंतर श्री श्यामा श्याम के चरणारविंदों का चिंतन होना चाहिए। हमारी श्रवणेंद्रियें यह नियम ले लें कि प्रियलाल के यश के सिवाय हम कुछ भी नहीं सुनेंगे। कर्मेंद्रियों से जो भी कर्म करेंगे श्री प्रियलाल को सुख पहुंचाने के लिए ही करेंगे और हृदय से हमारा आश्रय स्थल यानी विश्राम स्थल श्री वृंदावन धाम रहेगा। अगर इस प्रकार के सतत अभ्यास किया जाए तो धीरे धीरे हमारा देह भाव नष्ट होने लगेगा। जय जय श्री राधे श्याम।